हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी sakhi Rukku. Welcome to my channel. दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रेग्नेंसी भी बहुत ही हेल्दी और हैप्पी चल रही होगी। और अगर आपको प्रेग्नेंसी के दौरान कोई परेशानी है, दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और आपका प्रेग्नेंसी का कौन सा मंथ चल रहा है ये भी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अक्सर प्रेग्नेंसी के दौरान गर्भवती महिलाओं को इसी बात की चिंता रहती है कि वो अपनी डिलीवरी को नॉर्मल कैसे बनाएं। हर एक गर्भवती महिला बस यही चाहती है कि उनकी डिलीवरी आसानी से हो और नॉर्मल हो। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, प्रेग्नेंसी का आपका आखिरी का मंथ चल रहा होता है, आपकी डिलीवरी डेट नज़दीक आने वाली होती है, फिर भी आपको जो डिलीवरी के सिम्टम्स होते हैं वो दिखाई नहीं देते, आपको लेबर पेन सही समय पर नहीं आता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स बताने वाली हूँ जिसे अगर आप नवे महीने में फॉलो करती है तो आपको लेबर पेन सही समय पर आएगा, आपका सर्विक्स का जो मुंह है वो भी सही समय पर खुलेगा और आपको जो लेबर पेन का दर्द होता है वो भी कम महसूस होगा और आपकी आसानी से नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगी। कई महिलाओं को नाइन मंथ कंप्लीट करने पर डिलीवरी हो जाती है, लेकिन मन में ये सवाल हमेशा रहता है कि सेफ डिलीवरी कितने वीक्स में हो जानी चाहिए। देखिए दोस्तों, चौंतीसवें हफ्ते से लेकर इकतालीसवें हफ्ते के बीच आपकी डिलीवरी हो जानी चाहिए। लेकिन दोस्तों जो आपकी अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट होती है उसमें आपको दो तरह की ड्यू डेट दी जाती है। उसमें पहली जो डेट होती है वो बच्चे की ग्रोथ को देखकर, आपकी अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट्स को देखकर दी जाती है और दूसरी डेट वो होती है जो डॉक्टर कैलकुलेट करते हैं आपका लास्ट पीरियड मिस होने के बाद। तो इन दोनों में से आपको कौन सी डेट माननी है, तो जो डॉक्टर आपको कैलकुलेट करके देंगे उसी डेट को आपको मानना है। उसी ड्यू डेट के हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकती हैं क्योंकि वो max to max due date दी हुई होती है। और अगर आपको जो डॉक्टर ने डेट दी है डिलीवरी के लिए उस डेट के बाद भी आपकी डिलीवरी नहीं हो रही है तो आपको तुरंत ही हॉस्पिटल जाना है, अपने डॉक्टर से एडवाइस लेनी है, उनसे बात करनी है और तब डॉक्टर आपको जैसे सजेस्ट करेंगे वैसे ही आपकी डिलीवरी होगी। लेकिन दोस्तों अगर आप ये चाहती हैं कि सही समय पर आपको लेबर पेन आए और सही समय पर आपकी डिलीवरी भी हो जाए तो इस वीडियो में मैं आपको दो से तीन काम बताऊंगी जो आपको करने हैं जिससे आपको सही समय पर लेबर पेन आएगा और आपकी जो डिलीवरी है वो आसानी से हो जाएगी। तो दोस्तों तो दोस्तों चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और ये वीडियो देखने के बाद अगर आपको थोड़ी भी हेल्पफुल लगती है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो सबसे पहला काम दोस्तों आपको ये करना है कि आपको वॉकिंग करनी है सुबह तीस मिनट और शाम में तीस मिनट के लिए आपको वॉक करना है। क्योंकि दोस्तों वॉक करना बहुत ही ज़रूरी है प्रेग्नेंसी के दौरान, क्योंकि इसकी वजह से आपका बच्चा सही समय पर सिर नीचे करता है यानी हेड डाउन की पोजीशन में आता है, जो नॉर्मल डिलीवरी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। और वॉक करने की वजह से आपको लेबर पेन भी सही समय पर आते हैं। नवे महीने में दूसरा काम आप ये कर सकती हैं कि आपको गर्म तासीर वाली चीज़ें खाने शुरू कर देनी चाहिए, जैसे कि आप कच्चे पपीते की सब्जी बनाकर खा सकती है या ये आपके लेबर पेन को स्टार्ट करने में काफ़ी मदद करते हैं। तीसरा तरीका ये है दोस्तों कि आपको केसर वाला दूध पीना है रात के वक्त। वैसे तो पूरी ही प्रेग्नेंसी में आपको दूध पीना चाहिए क्योंकि ये कैल्शियम और प्रोटीन का अच्छा सोर्स होता है, लेकिन नवे महीने में आपको केसर वाला दूध पीना है। केसर की तासीर गर्म होती है। केसर के तीन से चार धागे आपको एक ग्लास दूध में बॉईल करके पी लेना है रात के वक्त। इससे नींद अच्छी आती है, बॉडी का इन्फ्लामेशन कम होता है और साथ ही साथ आपका जो स्ट्रेस लेवल है वो भी कम होता है। इसके अलावा आप तिलगुड़ के लड्डू भी बनाकर खा सकती हैं। इसके अलावा आप एक ग्लास दूध में शुद्ध देसी घी मिलाकर पी सकती हैं। ज़्यादा घी का आपको इस्तेमाल नहीं करना है। एक ग्लास दूध के लिए सिर्फ आपको एक चम्मच घी का इस्तेमाल करना है, क्योंकि ज़्यादा घी के इस्तेमाल से आपको दस्त, कॉन्स्टिपेशन, उल्टी जैसी समस्याएं हो सकती हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको एक बात का ध्यान रखना है कि अगर आपका प्रेग्नेंसी में बहुत ज़्यादा वेट बढ़ गया है, यानी जितना वज़न बढ़ना चाहिए उससे बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो ऐसे में आपको घी का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि अगर आपका वेट बढ़ गया है और आप इसके बाद भी घी का सेवन करती है तो इससे आपका वेट और ज़्यादा बढ़ेगा और आपकी नॉर्मल डिलीवरी में दिक्कत आ सकती है। इसके बाद है दोस्तों आप गुनगुने पानी से नहा सकती हैं, क्योंकि दोस्तों गुनगुने पानी से नहाने की वजह से आपके मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं और आपको लेबर पेन आना स्टार्ट हो जाते हैं, तो इसलिए आपको गुनगुने पानी से जरूर नहाना चाहिए। तो दोस्तों आप प्रेग्नेंसी के नौवें महीने में इन सभी चीज़ों को ज़रूर फॉलो करें, आपकी डिलीवरी बहुत ही आसानी से कम दर्द में होगी और लेबर पेन भी आपको सही समय पर आएंगे। तो दोस्तों मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी और अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो दोस्तों मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, stay healthy, stay happy and thanks for watching.